Hey and welcome back to this video. तो अब हम बात करने वाले कि Git को अपने सिस्टम के अंदर किस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो नॉर्मली मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ लिनक्स सिस्टम के अंदर because I am using a Linux system, but don't worry, मैं आपको बता दूंगा कि आपको Git को अपने विंडोज़ के विंडोज़ में किस तरीके से इंस्टॉल करना है, ठीक है, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आप इजीली इसको मैनेज कर पाओगे। ओके, सो लेट स्टार्ट। सबसे पहले लिनक्स के अंदर जो है Git को इंस्टॉल करना काफ़ी आसान होता है। अगर आप मैक ओएस का इस्तेमाल कर रहे हो तो आपके लिए सेम प्रोसेस है, और आप चाहो तो आ, मतलब GUI टूल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। हालांकि मैं लिनक्स के अंदर नहीं, लेकिन आप GUI टूल का इस्तेमाल कर सकते हो अपने कुछ मैक ओएस के अंदर आपको you know GUI tools मिल जाते हैं। लेकिन फिलहाल के लिए कमांड प्रॉम्प्ट की बात कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे बस आपको लिखना है sudo apt hyphen get install git. That's pretty much it. Just install it and yeah you can see यहाँ पे आपको येस कर देना है और यहाँ पे आपको वेट करना है थोड़ा सा जब तक कि Git जो है वो इंस्टॉल हो रहा है आपके सिस्टम के अंदर। ओके, तो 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 ओके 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 और या थोड़ी देर में ये जो है इंस्टॉल हो जाएगा। ओके, काफ़ी आसान प्रोसेस है, इतना कुछ हार्ड कॉन्सेप्ट नहीं है और आप इजीली इसको अंडरस्टैंड कर पाओगे। ओके, तो वेट कर लेते हैं। ओके, Git इंस्टॉल हो चुका है, आप चेक कर लेते हैं git हाइफन हाइफन हेल्प, और ये कमांड डालने के बाद आपको पता चल जाएगा Git के पास क्या क्या टूल्स हैं। मतलब ये अगर आपको सेम इंटरफेस मिल रहा है, इसका मतलब होता है कि आपके अंदर जो है Git इंस्टॉल हो चुका है। And that's pretty much it. This is a step for Linux. Okay, तो अब बात कर लेते हैं कि यार एग्जैक्टली जो है आप Git को अपने विंडोज सिस्टम के अंदर किस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं। सबसे पहले आपको Git फॉर विंडोज़ गूगल के ऊपर सर्च करना है, other Git for Windows download यहाँ पे आना है, और आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम जिसके बेसिस पे वो चल रहा है थर्टी टू बिट है या फिर सिक्सटी फोर बिट है, दोनों में से कोई भी आप सिलेक्ट कर लो। तो यहाँ मैं सिक्सटी फोर बिट को सिलेक्ट कर लेता हूँ, फिर डाउनलोड की मदद से मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। कुछ around forty seven M B P S इसकी साइज़ है और आप ये इजीली डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। मेरे केसेस में Git मैंने पहले से इंस्टॉल करके रखा है। अगर मैं आपको यहाँ पे Git यहाँ पे दिखा दूँ तो मैं आपको बस प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। Git bash और Git जो है ये दो दो टूल्स आपको मिल जाते हैं। Git bash के ऊपर आप Git की सारी कमांड्स आप इस्तेमाल कर सकते हो। For example git hyphen hyphen help, और आपके पास Git की सारी कमांड्स आ जाएगी यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे आप जो है काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे मैनेज कर सकते हो Git bash की मदद से, but it's not like that you can you cannot use a command prompt for that. If I just open the command prompt also you can just go for it. Okay, so Git आप यहाँ पे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हो, Git help सेम चीज़। ओके, तो Git bash का भी इस्तेमाल कर सकते हो, अपनी कमांड प्रॉम्प्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हो। विंडोज़ के अंदर ये सारी चीज़ें कॉमन होती है, ठीक है। तो ये कम्प्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। ओके ओके देन अब यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे हम आपको Git को इंस्टॉल करके बताता हूँ कि किस तरीके से इंस्टॉल होता है। डबल क्लिक कर दीजिए यहाँ पे, येस कर दीजिए यहाँ पे, और या ओनली शो न्यू ऑप्शंस, तो यहाँ पे इंस्टॉल कर लेते हैं। यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे मैं अगर इंस्टॉल के ऊपर चला जाऊँ तो ये एक्सट्रैक्टिंग कर रहा है लेटेस्ट वर्जन को, ठीक है। अगर आपके पास एक पुराना वर्जन है, आप इसको अपडेट करना चाहते हो तो गो फॉर इट, तो ठीक है, आप जा सकते हो इसके ऊपर भी।
ओके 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 एक्सट्रैक्टिंग हो रहा है, ये कुछ टाइम लेता है। वेल ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा ओके सो ये कुछ टाइम लेगा, उसके बाद जो है ये इंस्टॉल हो जाएगा और आप यहाँ पे लॉन्च git bash के ऊपर क्लिक कर पाओगे। आ, इसको और इसको डिलीट कर दो, फिनिश कर दो और देखो git bash आपका ओपन हो चुका है, जो कि अपडेटेड हो चुका है ओके तो कुछ इस तरीके से आप जो है Git को इंस्टॉल कर सकते हो। इनकेस आपको थोड़ा बहुत सा अलग फील आ रहा है तो बस नेक्स्ट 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 के बटन पर क्लिक करके आप Git को इंस्टॉल कर सकते हो। हालांकि मैं एक चीज़ मैं एक और बताऊंगा, वो है GitHub GitHub for desktop. ये चीज़ भी आपके बहुत काम में आएगी। हालांकि मैं, मैं इस चीज़ का काफ़ी इस्तेमाल करता हूँ, इसलिए बोल रहा हूँ ये चीज़ आपके बहुत काम आएगी। इसे अब आप डाउनलोड करके रख सकते हो। इन केस अगर मुझे टाइम मिलता है तो इस आ, पूरे के पूरे इंटायर कोर्स के लास्ट के अंदर मैं इस आ, इसके बारे में थोड़ी बहुत सी चीज़ें बता दूंगा। एक GUI टूल है कि आप, आप बहुत सारी चीज़ें मैनेज कर सकते हो जो कि आपके GitHub पे होने वाले है, जो कि सर्वर पे होगी, ठीक है। तो ये चीज़ें डाउनलोड करके रखना, मेरे पास ये पहले से ही है। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो ये रहा, तो यहाँ पे GitHub डेस्कटॉप, ओके। मैं इसके अंदर जा, जा नहीं सकता बिकॉज मैंने अभी आ, कुछ कोड लिखा है और <laughs> आप सभी तो जानते हो कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए उसका कोड कितना इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो I guess कि आपने इंस्टॉल कर लिया होगा विंडोज़ एंड लिनक्स के अंदर। So let catch up in the next one.